नमस्कार, मैं मयंक आनंद और आप देख रहे हैं सब पॉलिटिक्स। देश में कई जगह पर हिंदुओं की धार्मिक यात्रा पर हमले हुए, दुकानें जला दी गई, मंदिर में तोड़फोड़ की गई। ऐसा पहली बार नहीं हुआ कि हिंदुओं पर इस प्रकार हमले हुए हों। हिंदुओं के हर त्यौहार पर जब भी कोई जुलूस निकलता है तो इस प्रकार के हमले होते ही हैं। ना तो ये पहली बार हुआ है और ना ही ये आगे रुकेगा। लेकिन ऐसा होता क्यों? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि विशेष समुदाय को पता है हिंदू कायर है, वह कुछ नहीं कर सकता। यह वही हिंदू है जो 400 साल तक राम मंदिर बनने का इंतज़ार करता है, वह भी तब जब वह बहुसंख्यक हो, उसके पास सारे प्रमाण हों। इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान में हिंदुओं की क्या दुर्दशा होगी, वे कैसे वहाँ जीते होंगे। इसी का परिणाम है कि वहाँ पर लगातार हिंदुओं की संख्या घट रही है। या तो हिंदू वहाँ से भाग रहा है, या मारा जा रहा है, या फिर हिंदू धर्म त्याग रहा है। इन आंकड़ों को देखिए, 1947 में पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश में हिंदुओं की कितनी आबादी थी और अब कितनी रह गई है। अब प्रश्न उठता है कि हमें क्या करना चाहिए। मैं आपसे बंदूक उठाने के लिए नहीं कह रहा, मैं आपसे तलवार उठाने के लिए नहीं कह रहा, क्योंकि ना तो ये भारत का संविधान कहता है और ना ही ये हमारे संस्कार ऐसा करने को कहते हैं। फिर हमें क्या करना चाहिए? हमें फर्जी सेक्युलरवाद में नहीं फंसना है। हमें अपने अधिकारों के लिए अपनी आवाज़ उठानी होगी और अच्छे से उठानी होगी। मुसलमानों को देख लें, विश्व में कहीं पर भी कोई घटना होती है जो उनके हिसाब से ना हो तो दुनिया का मुसलमान एक हो जाता है। सीएए का उदाहरण देख लें, जिस कानून का भारत के मुसलमान से कोई लेना देना नहीं था, उसके बाद भी भारत का मुसलमान महीनों सड़कों पर बैठा रहा। अब स्वयं को देख लें, क्या आपने कभी पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश में हिंदुओं पर हो रहे अत्याचार के विरुद्ध बोला? सड़क पर बैठना तो दूर, कभी कोई जुलूस निकाला? जबकि भारत के अलावा उनके पास कोई दूसरा विकल्प नहीं है। अंबेडकर ने भी इस मुद्दे पर कहा है। उन्होंने कहा है कि भारत का मुसलमान हिंदुओं की कमजोरी का फायदा उठाता है। हिंदू जिस बात पर ऐतराज़ करता है, मुसलमान उसी बात पर जोर देता है।
हिंदू गाय की पूजा की बात करता है, मुसलमान गाय की बलि देने की बात करता है। इसीलिए कह रहा हूं, अपनी शक्ति को पहचानिए। यदि हिंदू संगठित होगा, एक होगा, तभी यह संभव है। यदि हिंदू राजनीतिक पार्टियों के चक्कर में इधर-उधर भागता रहेगा तो उसका परिणाम यही होगा। हो सकता है कि यदि आप नहीं समझे, नहीं संभले, तो इससे भी बुरा परिणाम आपके सामने हो। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो Like करें, Share करें, चैनल को Subscribe ज़रूर करें। धन्यवाद। जय हिंद।